पिश्टे दो दुनों में चेत्र के ग्रामीन इलागों में और शेहरी चेत्र का हमने दौरा किया है। आज दुरभागे बश हमारे जो पूर कॉंगर्स पार्टी के प्लॉकर तेप्स थे। उनका दियान थो गया। इस बज़े से आज के सुबह के गारगों में सगित किये हैं। उनके अंतेष्टी में हम लोग अभी बाग लेकर आए हैं। बड़ा तुरभागे पूर्ण रहा उनका जाना। लेकिन जहां तक चुनाव अभ्यान की बात है। बहुत अच्छा भ्यान चल रहा है। आदे के बाद उन सब का प्रोग्राम मनना राइस्थान में आने का बड़ी सबाओं को संभोधित करेंगे। हमारा कैमपेन बड़ा पॉजिटिव है। हमने जो गोश्टाएं करी हैं। जो जन कल्यान की हमने बात रखी है। उसको पब्लिक पसंद कर रही है। और कैंडिट्स का जो कॉंगर्स की कैंडिट्स हैं। उनके पचार में लगातार भीड़ा रही है। आपने देखाओं का नामांकन के दिन जिस जन सहलाब का अटेंडिनस महां दिखी कॉंगर्स के नॉमिनिशन्स में। वो इस बात तो दिखलाता है कि मैंडिट कॉंगर्स पार्टी को मिलने जा रहा है। करकार बनाएंगे जहराओल जी ने का राइस्थान में भी ये अब परंपरा टूटेगी रिवास टूटेगा और कॉंगर्स पार्टी का शासन दोबारा बनेगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जुड़ना चाह रहे हैं। पार्ट पूर पार्ट पददिकारी अलग-अलग लोग क्योंकि लोग समझ रहे हैं कि आने वाला भविष कॉंगर्स पार्टी का राइसान के अंदर और जो मान समान हम लोग संगठल में देते हैं शायद दूसरा दल नहीं दे पा रहा है। इसलिए मैंने बड़े खुले मन से कब रात को इन सबका स्वागत किया। और भी ऐसे लोग हैं जो जुड़ना चाहते हैं आने वाले समय में उनको भी हम आगमन करवाएंगे कॉंगर्स पार्टी के परिवार में लेकिन ये हावा का रुख भी दिखलाता है कि अगर लोग चुनाव की पूर संध्या पर कॉंगर्स पार्टी को जॉइन कर रहे हैं तो समझ रहे हैं कि जन्मानस का रुख क्या है और मद्दावतों के मन में क्या है अब घरगर जा रहे हैं अब एक तरजब से अधिक लोगों की खर गए हैं कोई खास फरेंड ने पी है इसको लेगर्स पार्टी के चुनाव में जो दो-तीन दिन का हम टॉंक में लगा रहा ह है मैं समझता हूं कि चुनाव चुनाव होता है और कभी भी किसी भी उमीदवार को अतियाश्वस्त नहीं होना चाहिए और पब्लिक एक्षपेट भी करती है त्युहार का समय भी है लोगों से मुलाकात हम तो हमिशा ही करते हैं लोगों से मिलना और कल मैंने लगबग 40 गा अगर पार्टी का लीडर, पार्टी का कैनिडेट अगर महनत करता है तो वरकर्स के लिए एक मिसाल बनती है फिर वरकर्स भी दूबनी तो चौगने महनत चे काम करते है और बिना महनत के मुझे लगता है जीवन में कोई कारेक सफन नहीं हो सकता तो महनत में कभी कमी हम अगर बनती है उन्दे वो करेगी लेकिन आउट्रीच में कैमपें में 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 लोगों तक पहुंचने में संपर करने में उनको साधने में लोगों को साथ जोडने में इसमें लोगों को करसानी छोड़ें तिनों नेताओं के राहुल जी का प्रेंका गांदी जी का खर्गे जो भी हमारे विरोधी हैं, बहुआ धो कुछ दिनों के आप महमान मन कराए हैं, जो भी जवाब देना है, मैं तो जनता ही जवाब देगी, आदा जवाब मिलेगा 25 तरह को, और पूरा जवाब मिलेगा 3 तरह को जब पढ़ना हमाएंगे. भाजपा का फोकस होना चाहिए अगर वो सरकार बनाते हैं तो परदेश में क्या करेंगे रेल कब लेकर आएंगे कि इन सरकार से कब हाथ पे जोड़कर हमारी अधूरी योजना का पूरा करवाएंगे शिक्षा का चिकित्षा का रोजगार का उद्योग का निवेश का उन्हें इन बातों पर अपनी बात रखनी चाहिए उनका रोडमैप क्या होगा पांच साल के लिए वो तो कोई उनकी ना तो विजन है ना सोच है वो तो सरफ ले दे के मंदिर, मस्जिद, हिंदू, मुसल्मान किसी नेता के आलोच ना कर देना, अपनी बढ़ाई कर देना इनी काम तक सीमित रहे गए हैं लेकिन ये चुनाव निर्णायक हैं क्योंकि इसके तुरंट बात लोकसभा के चुनाव भी होंगे और भाज-बाज बैकफुट पे है, उनका जो कैम्पेने उनका टेक आउफ नहीं कर पा रहा, इतने नेता ने कल पदानमती जी भी आये थे लेकिन कोई सभाओं में को बहुत जादा उससे बदलाव आएका लोगों के सोच में मुझे ऐसे लगता नहीं है और इतने महनत उनको इसलिए करनी पड़ रही है क्योंकि यहां के जो नेता है राइस्तान के उनकी पाड़नी पड़ रही है कैंपेन में वो उसको तूनने दे पा रहे हैं तो इसलिए पॉब्लिक समझ गई है लगबख 10 साल से केंज सरकार दिली में उनका शासन देख लिया जो हालात निर्मेत आज हुए है उसकी पूरी जिम्मेदारी केंज सरकार की है तो बीजेपी बैक फूट पे है और कौंगेस लागातार बड़त बनाए हुए है हमारे सरकार के कारकाल में उसका बजटामंटन उसका सर्वे उसकी घोषना लोगसभा के सब्दन के पटन पर जब सरकार ने कर दिया और सरकार हमारी उसके पाद चली गई तो पर यह अदूरी रह गई नहीं तो नौ साल से नहीं जिस समय योजना बनी ती उनको जानकार ही नहीं उसका हन्याना में थे मनमोण सिंग जी पधान मंत्री थे रेल मंत्री जी ने बजट में घोषना करके इसको सैंक्शन किया था आज 9 साल तक उसके कोई कारवाई नहीं हुई मैं इसका राणिति नहीं करना चाह रहा हूँ लेकिन जो तथ है वो जनता के बीच में आने चीए